Hello and Jai student, welcome back to your own channel Sir Tarun Rupani. This is exclusive channel for ICSE board students और आप मेरे हैं राइजिंग स्टार्स। तो आपने ही कहा और हमने बनाया। तो Julius Caesar का Act 3 Scene 1, ये इस प्ले का बहुत इंपॉर्टेंट सीन है क्योंकि Julius Caesar का असैसिनेशन होने जा रहा है। क्या मर्डर होने जा रहा है? चलिए, मर्डर मतलब किसी को मार देना, और वो कोई भी लेमैन हो सकता है, कोई भी व्यक्ति हो सकता है। असैसिनेशन शब्द यूज करते हैं जब किसी बड़े व्यक्ति का, किसी पब्लिक फिगर का, किसी नोन व्यक्ति का क्या हो जाए, मर्डर हो जाए। चलो, तो ये सीन इंपॉर्टेंट है, सीजर का मर्डर होने जा रहा है इसमें, और यहां से सारे कॉन्स्पिरेटर्स जो एकजुट हैं, एकजुट दिखाई दे रहे हैं, वो सारे कॉन्स्पिरेटर्स का पता चल जाएगा और देश में केओस, कंफ्यूजन और लोग डरे होंगे। इसी का ये सीन है। और एंटोनी का यहां पर ट्रांसफॉर्मेशन है, सही सुन रहे हैं, एंटोनी, मार्क एंटोनी, जो कि गेमसम माना जाता है, जो कि माना जाता है कि एक नॉन सीरियस व्यक्ति है, यहां पर वो एक बदला हुआ व्यक्ति के रूप में नजर आएगा। एक ऐसे व्यक्ति जो अपने देश के लिए, अपने रोम के लिए और अपने देश के अपने दुश्मनों के लिए एक, एक दुश्मन बन के नजर आएगा। अर्थात सीजर की मौत का बदला लेने का वो प्रण लेगा, कसम खाएगा। तो इस सीन में सीजर, एंटोनी, लेपिडस, हाँ लेपिडस, ब्रूटस, कैशियस, कास्का, ये सारे सेनेट के मेंबर्स सीजर के पीछे पीछे चल रहे हैं और सेनेट जा रहे हैं। ये सीन है जहां पर सीजर को ये सारे लोग मिलेंगे। सबसे पहले सीजर को मिलेगा सूथसेयर। सूथसेयर याद होगा, फॉर्च्यून टेलर है इस कहानी में। और सूथसेयर से सीजर मजाक उड़ाते हुए कहेगा कि देखो आइड्स ऑफ मार्च आ गया, मतलब आज 15 ऑफ मार्च आ गया। क्योंकि आपको याद होगा सूथसेयर ने इससे पहले सीजर को वार्न किया था कि beware of Ides of March, बच के रहना 15 मार्च को। देखिए अब सूथसेयर क्या कहेगा जवाब में कि सीजर अभी आया है, ये 15 मार्च गया नहीं है, इट्स नॉट गॉन. और इधर बीच आर्टिमिडोरस भी आ जाएगा। आर्टिमिडोरस के पास एक, एक लिस्ट है, एक शेड्यूल है, जिसमें उसने सारे कॉन्स्पिरेटर्स का नाम लिखा है जिससे सीजर को बच के रहना है, जिससे सीजर की जान का खतरा है। इससे यह पता चलता है कि जो ये कॉन्स्पिरेसी का प्लान है, सीजर के मर्डर का जो प्लान है, वो पब्लिक में पहुंच चुका है। हाँ, इसका मतलब है राज लीक हो चुका है।
तो आर्टिमिडोरस एक किनारे खड़ा होता है, एक, एक रोड के ऐसे जगह खड़ा होता है जहां से वो सीजर को देख सके, बात कर सके, और आवाज लगाता है, सीजर और मेरा ये शेड्यूल पहले पढ़ लो। और इसके कहते ही तब तक डैशियस भी वहां बोल पड़ता है। देखिए डैशियस क्या कहता है, Trebonius doth desire you to over read. और वो ट्रिबोनियस का एक मैसेज, ट्रिबोनियस का एक लिस्ट कि क्या ट्रिबोनियस चाहता है वो दे देता है सीजर को कि आप इसे पढ़िए। एट your best laser, कब पढ़िए? जब आप पूरी तरह से फुर्सत पे हो। This is his humble suit. तो दो लेटर एक साथ आ गए, दो सूट एक साथ आ गए, आर्टिमिडोरस का और ट्रिबोनियस का। तो आर्टिमिडोरस क्या करेगा? सीजर को जिद करेगा, O Caesar read mine first for mine's a suit that touches Caesar nearer. एकदम सही कहा आर्टिमिडोरस ने कि मेरा पहले रिक्वेस्ट पढ़ लो, मेरा सूट पहले पढ़ लो। सूट मतलब रिक्वेस्ट होता है, प्लीडिंग लेटर होता है, क्योंकि ये मेरा तुम्हारे लाइफ को टच करता है, तुम्हारे पर्सनल लाइफ के को बहुत नजदीक से टच करता है। आप जानते ही हैं इसमें सारी मर्डर के बारे में बात लिखी है। और रीड it, पढ़ लो सीजर। जानते ही हैं सीजर इज ओवर कॉन्फिडेंट. और सीजर क्या कहेगा देखिए, what touches us our self shall be last served, अर्थात जो चीज मुझसे और मेरे जीवन से संबंधित है वह मैं सबसे आखिरी में देखूंगा। भाई वो तो देश का जनरल है और भावी राजा भी है, होने वाला राजा भी है, तो उसका तो अंदाज भी ऐसा ही है। देखिए आर्टिमिडोरस फिर जिद करेगा, अरे देर मत करो सीजर, रीड इट, अभी पढ़ लो। पर आप जानते ही हैं सीजर को ज्यादा आप जिद नहीं कर सकते। कहेगा what is this fellow mad, पगला गए हो क्या? <laughs> ये सीजर का अंदाज है कहने का कि सीजर उसको इग्नोर कर देता है। तब तक पब्लियस आवाज लगाता है, सिरा सिरा हटो हटो हटो, जगह दो। और सीजर को अगला रिक्वेस्ट कौन कर रहा है? कैशियस। याद रखिएगा पूरी कहानी का सबसे बड़ा एनिमी, ये जो पूरी कहानी में जो विलन कहते हैं ना, विलन, वो यही है। तो what urge you your petitions in your street, come to the capital. तो वो सारे लोगों को कहता है कि आपको अगर कोई कोई अर्ज करना है, कोई रिक्वेस्ट करना है, कोई कोई प्लीडिंग करनी है, तो कैपिटल में आओ, सेनेट में आओ, हमारी पार्लियामेंट में आओ। सीजर आगे मूव कर जाता है और बाकी सब पीछे मूव करते रहते हैं। इस सीन में एक पॉपुलियस लीना है, ये भी एक सेनेट का मेंबर है, एक नोन सिटीजन है, और ये कैशियस को अकेले बुला के कुछ बोलता है जिससे कैशियस डर जाएगा। क्या बोला था देखिए, I wish your enterprise today may thrive, अर्थात मैं तुम्हारे आज के रिस्क वाले का, एंटरप्राइज मतलब होता है एक रिस्क उठाना, मतलब आज जो कैशियस तुम रिस्क उठाने वाले हो वह सफल हो जाए। थ्राइव करना मतलब होता है सक्सेस हो जाए। अब कैशियस डर जाएगा, बोलेगा अरे ऐसा कौन सा एंटरप्राइज है, ऐसा कौन सा रिस्क वाला मैं काम कर रहा हूं जो पॉपुलस को पता चल चुका है। तो पूछता है अरे भैया कौन सा एंटरप्राइज, पर पॉपुलस उसे जवाब नहीं देता है। पॉपुलस लीना पूरा नाम है इसका, और कहता है फेयर you well, और वो वहां से वॉक करके चला जाता है। और कहां चला जाता है? सीजर के पास चला जाता है। ठीक है, ब्रूटस ब्रूटस पूछता है कैशियस से कि पॉपुलस लीना ने तुमसे क्या कहा। अब कैशियस जो कि डरा हुआ है कहता है कि इसने हमें विश किया है कि आज जो हम रिस्क ले रहे हैं, आज जो हम आज जो सीजर का मर्डर कर रहे हैं उस पर हम कामयाब हो जाएं। इसका मतलब फिर से यह साबित होता है कि कैशियस के इस कॉन्स्पिरेसी का प्लान पब्लिक तक पहुंच चुका है, राज लीक हो गया है। I fear our purpose is discovered, और यही सीजर कैशियस को डर भी है। ब्रूटस यकीन दिलाएगा। ब्रूटस एक बहुत ही कूल काम व्यक्ति है, कहता है देखो देखो घबराओ मत, देखो how he makes to Caesar, अर्थात वह सीजर के पास जब गया तो सीजर का क्या इफेक्ट हुआ। ही कौन है यहां पर? पब्लियस है। तो पब्लियस जब सीजर के पास पहुंचा तो देखो सीजर का क्या इंप्रेशन है, मार्क हिम। और कैसका कैशियस क्या बोलता है, ये देखिए यहां से पता चलता है कैशियस कितना कमजोर है, कैशियस कितना वीक है, सिर्फ बोलने का बहुत बहुत तेज है, पर यहां पर कैशियस की कमजोरी पता चलेगी। वो कहता है कास्का को कि कास्का तुम तैयार रहना, तुम क्विक करना काम, क्योंकि हमें डर है कि हमारा काम रोक लिया जाएगा, अर्थात हम सबको आज मर्डर करने से रोक दिया जाएगा। Brutus what shall be done, हम क्या करेंगे जब ऐसा होगा? तो if this be known, अगर हमारे राज ओपन हो गए, हमारी कॉन्स्पिरेसी का लोगों को पता चल गया, या तो कैशियस मतलब मैं बचूंगा या Caesar, never shall turn back, मतलब हम में से कोई एक पीछे नहीं मुड़ पाएगा, क्योंकि कोई एक तो खत्म होगा ही होगा, क्योंकि मैं अपने आप को मार दूंगा। देखा, यहां पता चलता है कि कैशियस एक कमजोर व्यक्ति है जो अपने आप को मारने की बात करे, हताश व्यक्ति ही बोल सकता है ऐसा। ब्रूटस फिर भी कूल एंड काम है। हाँ, ब्रूटस बहुत रिलैक्स व्यक्ति है। आफ्टर सीजर देश का सबसे चहेता व्यक्ति है ब्रूटस। कहता है कैशियस थोड़ा सब्र करो, बी कांस्टेंट, अर्थात बी कूल काम। क्यों? क्योंकि पब्लियस लीना जब बात कर रहा है तो वो हमारे बारे में बात नहीं कर रहा है। कैसे पता चला उसको, ब्रूटस को कैसे मालूम चला? For look he smiles and Caesar doth not change. देखो वो मुस्कुरा रहा है और मुस्कुराने के बाद सीजर का जो अपीयरेंस है वह भी बदल नहीं रहा है। इससे यह पता चलता है कि ब्रूटस इतना समझदार है, वो बता देता है कि इसका मतलब है उसने सीजर को हमारे राज के बारे में नहीं बताया है। आइए कैशियस अगली लाइन क्या बताता है, ये सब तैयारी कर रहे हैं सीजर को सेनेट में अर्थात कैपिटल में मारने की। तो सारे सेनेट के जो कॉन्स्पिरेटर्स हैं वो आपस में काम बांट चुके हैं कि किसको क्या काम करना है, पूरी काम प्लानिंग से है। सीजर का मर्डर इतना आसान नहीं है, है ना। सीजर एक देश का जनरल है, समझ रहे हैं ना। तो प्लानिंग में यह है कि ट्रिबोनियस को उसका काम पता है। Trebonius knows his now his time for for look you Brutus, he draws Mark Antony out of the way. तो ट्रिबोनियस की ड्यूटी यही है। क्या ड्यूटी है कि उसे मार्क एंटोनी को सेनेट से बाहर ले जाना है, कैपिटल में नहीं रहने देना है, ताकि वो सीजर को बचाने के लिए बीच में ना आ पाए। इसीलिए ट्रिबोनियस अपना काम करता है, मार्क एंटोनी को बात करते करते क्या करता है, ले जाता है कैपिटल से बाहर। और अब सीजर है अकेला और बहुत सारे ये सेनेट के मेंबर्स। डैशियस, डैशियस ब्रूटस क्या कह रहा है, वेयर is Metellus Cimber, क्योंकि सेनेट के अंदर अब मेटलस सिंबल का रोल है। मेटलस सिंबर भी एक कॉन्स्पिरेटर है। Let him go and presently prefer his suit to Caesar. और मेटलस सिंबर को क्या देना है, एक सूट प्रेजेंट करना है, अर्थात एक रिक्वेस्ट प्लीडिंग करनी है सीजर के लिए। और आप जानते ही हैं ये सब प्लानिंग के चल रहा है, क्या प्लीडिंग करनी है अभी देखेंगे आप। तो ब्रूटस बोलेगा कि जो मेटलस सिंबर है वो, वो तैयार है और हम सबको मेटलस सिंबर का सपोर्ट करना है और उसका, उसके साथ खड़े होना है। आप जानते ही हैं सिंबर कुछ ऐसी बात बोलेगा जो Julius Caesar मानने वाला नहीं है। ये सब कुछ पहले से प्री प्लान्ड है, प्री डिसाइडेड है। चलिए सिन्हा, सिन्हा क्या बोलता है, Casca you are the first that rears your head. Cinna Casca को याद दिला रहा है कि कास्का सबसे पहले, सबसे पहले वार तुम्हें करना है। देखा, तो first person who will attack Caesar will be Casca. तो सारी चीज प्लानिंग है। देखिए शुरू होता है यहां से। अब सीजर को यह सब पता नहीं है कि कैसे उसके पीछे मर्डर की पूरी तैयारी हो चुकी है। आर we all ready? क्या हम सेनेट में सब तैयार हैं? What is now amiss that Caesar and his senate must redress. अर्थात इस सेनेट में ऐसी क्या कोई, कोई ऐसी, कोई ऐसी अमिस हुआ है, कोई ऐसी चीज है जो परेशान कर रही है, प्रॉब्लम कर रही है देश को, और वह हमें सॉल्व करना है, हमें मिलकर सॉल्व करना है। भाई पार्लियामेंट में तो यही होता है ना, देश की समस्याओं को सुलझाते हैं, उनके लिए नए नियम कानून बनाते हैं। तो स्टार्टिंग मेटलस सिम्बर से ही होगी। मेटलस सिम्बर नील डाउन कर जाएगा। याद करिएगा, रोम में नील करना बहुत बुरा माना जाता है। या तो गुलाम नील करते हैं, या हारा हुआ व्यक्ति नील करता है, या वो व्यक्ति जिसके अंदर में मैल है, जो जिसके जो बुराई चाहता है, वो व्यक्ति नील डाउन करता है। हाँ, ये वहां की सोच है। और नील करने वाले व्यक्ति को लोग बहुत अच्छे से नहीं देखते, बहुत बहुत अच्छा उनके लिए फीलिंग नहीं रखते हैं। पर नीलिंग करना मतलब आप सरेंडर कर रहे हैं। तो मेटलस सिम्बर नील करता है, झुक जाता है, घुटनों के बल बैठ जाता है, कहता है मोस्ट हाई, मोस्ट ताकतवर, मोस्ट प्यूजियंट, प्यूजियंट मतलब पावरफुल होता है। तो सीजर की तारीफ कर रहा है, जानबूझ का चापलूसी कर रहा है, ये सब प्लानिंग का हिस्सा है। Metellus Cimber throws before thy seat an humble heart, अर्थात मैं अपना दिल, मैं अपना हार्ट आपके प्रति पेश करता हूं, मेरे, मेरी, मेरा रिक्वेस्ट सुनिए। तो सीजर तो, तो जानते ही ये सब पसंद है नहीं, एकदम साफ साफ कहेगा I must prevent thee Caesar Cimber, अर्थात मैं तुम्हें ऐसा करने से रोकूंगा। क्या करने से? इस नील डाउन करके रिक्वेस्ट करने से। जो बोलना है आंख पे आंख मिला के बोलो, सामने से बात करो, झुक करके क्यों बात कर रहे हो? हाँ, मैंने कहा था, रोम की परंपरा बताई थी मैंने। दीज काउचिंग्स, ये झुकना, दीज लोली कर्टसीज, ये बेंड करना, लोली कर्टसीज मतलब होता है प्लीडिंग करना, गिड़गिड़ाना, might fire the blood of ordinary man, इससे आम आदमी, आम आदमी में क्या हो जाएगा, जोश या उबाल आ जाएगा। पर मैं कौन हूं? मैं तो सीजर हूं, ठीक है ना। एंड मैं सीजर हूं तो क्या करूंगा, वो तो नियम से चलूंगा, है ना। तो and turn the pre ordinance and first decree into the law of children. और ऑर्डिनरी मैन क्या करेगा, जो देश के पहले के बने कानून, प्री ऑर्डिनेंस मतलब प्रीवियस बने कानून, previous laws, and first decree मतलब होता है डिसीजन, डिसीजन देश के कानून, देश के सेनेट का लिया गया डिसीजन को वो बच्चों की तरह, लॉ ऑफ चाइल्ड की तरह चेंज कर देंगे। कौन करेंगे? ऑर्डिनरी मैन होंगे तो चेंज कर लेंगे, पर मैं सीजर हूं। देखिए अपने बारे में क्या कहेगा, बी नॉट फॉन्ड, अर्थात इस गलतफहमी में मत रहना, ऐसा विचार मत लाना कि Caesar bear such rebel blood, अर्थात मैं, मैं देश के नियम के साथ रेबल नहीं कर सकता, गद्दारी नहीं कर सकता। जो देश की सेनेट का बना नियम है वो अडिग है, वो परमानेंट है। That will be thawed from the true quality. Thaw मतलब होता है मेल्ट। तो मैं अपनी ट्रू क्वालिटी से मेल्ट नहीं होऊंगा, क्योंकि इससे मेल्ट कौन होते हैं, इस, इन सब बातों से कौन पिघलते हैं? इन काउचिंग से, इन झुकने से, इन प्लीडिंग से सिर्फ फूल्स पिघलते हैं, कमजोर दिल वाले पिघलते हैं, और मैं तो सीजर हूं, ठीक है ना। I mean sweet words, ये स्वीट वर्ड्स और ये लो क्रुक्ड कर्टसीज, अर्थात झुक करके, बेंट होकर के प्लीडिंग करना, बेस स्पेनियल फॉनिंग, ऐसे डॉग लाइक, स्पेनियल मतलब डॉग होता है, फॉनिंग मतलब होता है एक तरह से कहें मेरी भाषा में कि कुत्ते की तरह दुम हिलाना, नहीं नहीं मेरे सामने ऐसा नहीं चलेगा, ये वो कहना चाहता है। कहना चाहता है कि आपको डॉग लाइक, डॉग लाइक गिड़गिड़ाना नहीं है, है ना, और न तो बेंड करना है, झुकना है, क्योंकि रोम में झुकना और दबना और एक तरह से कहें गिड़गिड़ाना मना है, ठीक है। Thy brother by decree is banished, तुम्हारे भाई को, इसके भाई का नाम है पब्लियस सिम्बर, पब्लियस सिम्बर को देश के लॉ द्वारा देश से बैनिश किया गया, बैनिश मतलब देश निकाला दे दिया गया है। And if thou dost bend, अगर तुम झुकोगे और प्रे करोगे और उसके लिए फॉन करोगे, प्लीड करोगे, I will spurn thee like a cur, cur मतलब होता है डॉग, मैं तुम्हें एक डॉग की तरह क्या करूंगा, लात मार दूंगा, जैसे हम कुत्तों को लात मार देते हैं। क्यों? क्योंकि तुम अगर अपने भाई के लिए प्लीड करोगे तो, क्योंकि अपने बारे में कह रहा है सीजर। देखिए सीजर एक बहुत ही कहते हैं पावरफुल जनरल है ना, और थोड़ा सा जानते ही हैं ऐसे लोगों को एम्बिशन हो जाता है और थोड़ा सा ओवर कॉन्फिडेंस भी हो जाता है। क्या बोलता है Caesar? Caesar doth not wrong, Caesar कभी किसी के साथ गलत नहीं करता है, nor without cause will he be satisfied, और बिना कारण के, बिना कारण के आप मुझसे कोई काम नहीं करवा सकते, मुझे सेटिस्फाई कर दो, मैं, मैं आपके सारी बात मान लूंगा, तो मैं अभी तुम्हारी बात नहीं मानूंगा। मेटलस सिम्बर फिर रिक्वेस्ट करेगा, क्योंकि ये सब प्लानिंग चल रही है, और कहता है कि क्या मेरी आवाज से ज्यादा, क्या मेरी वॉइस से ज्यादा कोई वर्दी व्यक्ति है जिसकी आवाज सीजर को ज्यादा स्वीट लगती है, ज्यादा प्यारी लगती है। इसका मतलब वो इनडायरेक्टली क्या कर रहा है, ब्रूटस को और सेनेट मेंबर्स को बुला रहा है कि भाई मेरे साथ, मेरी तो सीजर नहीं सुन रहा है, आप लोग ही तो सुनेगा, ठीक है। क्या करना है, मेरे भाई को बुला लो जिसे, जिसे बैनिश कर दिया गया। रिपील करना मतलब कैंसिल कर देना, जो बैनिशमेंट है उसकी, उसे कैंसिल करा दिया जाए। अब बारी आती है ब्रूटस की। स्वयं ब्रूटस झुकेगा, नील डाउन करेगा इस बार। आई किस दाई हैंड, और वो सीजर का आई किस दाई हैंड, दाई किसका हैंड, सीजर का हाथ वो किस करते हुए बोलता है कि मैं ये फ्लैटरी नहीं कर रहा हूं सीजर, बट मैं चाहता हूं कि पब्लियस सिम्बर को इमीडिएटली रिपील करा लिया जाए, अर्थात वापस देश बुला लिया जाए। आप जानते ही हैं सीजर अपने देश से बहुत प्यार करता है और अपने इस दोस्त से भी बहुत प्यार करता है, इसीलिए वो कहता है व्हाट, थोड़ा वो शॉक है सीजर इस समय और सरप्राइज भी है, इसीलिए सिर्फ क्वेश्चन पूछता है व्हाट ब्रूटस, मतलब तुम ब्रूटस, तुम ऐसा कह रहे हो, समझ गए। अब आगे इसके बाद बारी आती है कैशियस की, और कैशियस भी वही नील डाउन कर जाता है, बोलता है मेरे सीजर मैं तुम्हें पार्डन मांगता हूं, माफी मांगता हूं, और as low as thy foot, और तुम्हारे चरणों में, तुम्हारे पैर पर हम गिरते हैं, हम फॉल करते हैं, और क्या मांगते हैं? एनफ्रेंचिजमेंट, अर्थात राइट टू गिव वोट, अर्थात रिपील फ्रॉम द बेनिशमेंट। देश निकाला दिया गया है, पब्लियस सिम्बर को निकाल दिया गया है, एग्जाइल दे दी गई है, उसे वापस बुलाने की अनुमति चाहते हैं। सीजर तो जानते ही हैं, कैशियस को देख के तो एकदम भड़क जाता है। आपको याद होगा सीजर ने कहा था कि let me have man that that sleeps, let me have those man who are fatter, याद है? तो कैशियस तो पतला दुबला है और जानते ही हमेशा प्लान करता रहता है। अब कैशियस की बात देखिए क्या भड़क जाएगा और क्या क्या कहेगा, ध्यान से सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट स्पीच है। I could be well moved if I were as you, अर्थात मुझे अगर मूव किया जा सकता, मुझे अगर मेरे विचारों को बदला जा सकता, अगर मैं तुम्हारे जैसा होता तो। If I could, if I could pray to move, prayers could move me, अर्थात मुझे प्यार से प्रे करके, प्लीड करके अगर मनाया जा सकता तो आप सबकी प्रेयर्स कबूल हो जाती, मैं मूव हो जाता, मैं बदल जाता। पर नहीं, बट I am constant, मैं अपने बातों पर अडिग हूं, मैं अपनी बातों पर अडिग हूं। कैसा हूं मैं? मैं नॉर्थ स्टार हूं, ऑफ हुज टू फिक्स्ड, जो कि नॉर्थ स्टार किस लिए जाना जाता है? अपनी true fixed and resting quality के लिए जाना जाता है। मतलब नॉर्थ स्टार एक ऐसा तारा है जिसे हम, हम कहते हैं हिंद, हिंद जो हम लोग आम भाषा में अपने देश में कहते हैं ध्रुव तारा। एक ऐसा तारा जो नॉर्थ पोल के ठीक ऊपर होता है और धरती के गोल घूमने के बावजूद भी यही वो स्टार है जो अपनी पोजीशन चेंज नहीं करता है। बाकी सारे जो स्टार्स हैं उनकी पोजीशन चेंज होती रहती है अर्थ के रोटेशन की वजह से, रेवोल्यूशन की वजह से, पर नॉर्थ स्टार की कभी नहीं चेंज होती है। तो वही कह रहा है कि मैं नॉर्थ स्टार हूं और there is no fellow in the firmament, और मेरे जैसा कोई फेलो है ही नहीं स्काई में। फर्मामेंट मतलब स्काई। कैसे? अब कंपेयर करेगा, कहेगा सीजर की the skies are painted with numbered, with unnumbered sparks. Sparks मतलब स्टार्स, अर्थात आसमान में सैकड़ों तारे हैं, अननंबर्ड तारे हैं, और उन सब में आग है, उन सब में शाइन है, सारे तारे चमकते हैं, है ना, उन सब में रोशनी है। But but there is but one in all, पर उनमें एक है और वो अपनी जो प्लेस होल्ड करता है, अर्थात मैं, अर्थात नॉर्थ स्टार, अपने आप को नॉर्थ स्टार से कंपेयर करता है। फिर कहता है इस दुनिया से कंपेयर करता है, सो इन द वर्ल्ड, ऐसे हमारी इंसानों की दुनिया में, it is furnished with well with man, ये दुनिया भी इंसानों से भरी हुई है, हर इंसान में फ्लैश है, ब्लड है, और वह इंसान एप्रीहेंसिव भी है, अर्थात फियरफुल भी है। सारे इंसान ऐसे हैं। Yet in the number I do not know, पर मैं ऐसे किसी भी इंसान को नहीं जानता हूं, बट वन, जानता हूं तो सिर्फ एक को, that unassailable hold his rank, एक ही ऐसा व्यक्ति जो बिना किसी के डरे, बिना किसी के सामने झुके, अपनी रैंक अर्थात अपनी पोजीशन, अपनी बात पर अडिग रहता है। आप जानते हैं किसकी बात कर रहा है वो? अरे मेरी नहीं, अरे खुद की। समझ गए? वो कह रहा है वो व्यक्ति अनशेक्ड ऑफ मोशन है, अर्थात कितना भी परेशानी आ जाए वो व्यक्ति अनशेक रहेगा, अर्थात वह अपनी बात से हटेगा नहीं। And that I am he, और वह व्यक्ति मैं हूं, I am, मैं हूं वो व्यक्ति ऐसे संसार में, पूरे संसार में, जो मोशंस द्वारा अर्थात अनशेक्ड रह जाता है, मतलब who is not disturbed by the other elements. जो जो डिसाइड कर लिया वो फाइनल है। कहते हैं ना डायलॉग में क्या कि एक बार जो मैंने प्रॉमिस कर दिया वो हमेशा के लिए है, है ना, जो मैं प्रॉमिस करता हूं वैसे जरूर करता हूं। <laughs> चलिए तो आगे बढ़ते हैं। Let me little show it, और मैं यह सब आपको शो भी करना चाहता हूं। ये सीजर कह रहा है कैसे, आज के मैटर में, आज के मैटर में, पब्लिक सिम्बर के मैटर में, मैं आज भी उस ध्रुव तारे की तरह हूं, आज भी उस इंसान की तरह हूं जो नहीं बदलेगा, नहीं चेंज करेगा। मैं कांस्टेंट हूं, मैं इस इरादे से पक्का हूं कि सिम्बर को वापस देश न लाया जाए, ठीक है, उसका बेनिशमेंट नहीं आएगा। सिन्ना, अब सिन्ना की बारी है, वो नील डाउन करेगा। ओ सीजर, डैश इससे दिखा रहे हैं क्योंकि सीजर यहां उसको रोक देगा, कहेगा हेंस, हेंस मतलब उठ यहां से। विल दाउ लिफ्ट ओलंपस, क्या तुम माउंट ओलंपस को उठा सकते हो? वैसे तो ओलंपिक गेम इसी माउंटेन के नाम से रखा गया है, ये ये माउंटेन गॉड का अबोर्ड माना जाता है, कहते हैं ना आ, भगवान का घर माना जाता है वहां। जैसे हमारे यहाँ कैलाश है, वहां वैसे ये ओलंपस है। हाँ, ग्रीक गॉड्स है ना। नेक्स्ट है डैशियस आ जाएगा और ये भी कहेगा महान सीजर, अभी इतना ही कहेगा तब तक सीजर इसको इसको भी रोक देगा। Doth not Brutus bootless kneel, मेरे सामने बेवजह नील मत करो। बूटलेस मतलब होता है जिसका कोई रिजल्ट ना आए, तो मेरे पास बेवजह नील मत करो। और कास्का, अब अब कास्का, कास्का बोलेगा, मेरा हाथ बोलेगा, स्पीक हैंड्स फॉर मी, मैं नहीं बोलूंगा। और ये कास्का सामने से नहीं पीछे से सीजर पर हमला कर देगा अपने हथियार से। क्या करेगा? Casca strikes and other rise up and stab Caesar. Casca के मारते ही बाकी सब सेनेट के मेंबर्स भी सीजर को क्या करेंगे? स्ट्राइक कर देंगे, स्टैब कर देंगे। और आखिरी व्यक्ति होगा ब्रूटस।
ब्रूटस के स्टैब मारते ही सीजर अपनी आंखें बंद कर लेगा, ऐसे अपने, अपनी आंखों को छुपा लेगा और एक ही लाइन निकलेगी उसके मुंह से, एट टू ब्रूट, अर्थात तुम भी ब्रूटस। ये उसका क्वेश्चन है। यहां पर उसे शॉक लगा ब्रूटस को, तो उसे दुख इस बात का है कि मेरा सबसे प्यारा दोस्त मुझे मार रहा है। इसे सीजर को सदमा लग जाता है और वह गिर जाता है एंड ही डाइज। और सीजर वहीं पॉम्पे की स्टैच्यू के सामने मर जाता है। तब तक सिन्ना चिल्लाता है, लिबर्टी मिल गई, देश में आजादी मिल गई, टायरनी को मार दिया, अत्याचारी को हमने मार दिया, और जश्न मनाने लगते हैं। और रन प्रोक्लेम क्राई, जाओ सड़कों पे जाके चिल्लाओ कि हमने देश के अत्याचारी को मार दिया है। यहां पर कैशियस भी कहता है कि चलो हम लोग पल्पिट्स पे चलते हैं, अर्थात कॉमन प्लेटफॉर्म्स पे चलते हैं। रोम में हर थोड़ी थोड़ी दूरी पर सड़कों पे ही प्लेटफॉर्म्स बने होते हैं जहां पे ड्रामा या स्टेज प्ले होता है। हाँ, तो हम लोग वहां चलते हैं और वहां पर लोगों को बताते हैं कि देश अब को देशवासियों को डरने की जरूरत नहीं है, देश को हमने आजादी दिला दी इस अत्याचारी से। तो सीजर को रिप्रेजेंट किया गया है as a person who is tyrant, as a person who was very ambitious and he wanted to take this country और govern this country as a dictator. तो इसीलिए इसको मार करके हमने देश को क्या किया, देश का भला किया है, देशवासियों को उसकी एनफ्रेंचाइजमेंट दिला दी है, अर्थात राइट टू वोट दिला दिया है। ब्रूटस भी कहता है लोगों से कि सारे देशवासियों और सेनेटर्स, डरने की जरूरत नहीं है, भागने की जरूरत नहीं है, हमें सब एक साथ खड़ा होना है, क्योंकि एम्बिशियस डेप्ट इज पेड। यहां पर एम्बिशियस डेप्ट मतलब होता है कि जिसके अंदर एम्बिशन था, अर्थात सीजर, उसे उसका कर्ज चुकाना पड़ गया मौत से अपनी। सीजर की डेप्ट उसका एम्बिशन था, उसके लिए उसको मरना पड़ा। तो कास्का सबको पल्पिट की तरफ बुलाता है, कहता है चलो सब लोग उस कॉमन प्लेटफॉर्म पे चलते हैं, सड़क पे जो बने स्टेज है वहां चलते हैं और वहां से लोगों को बताते हैं। और कैशियस और पब्लियस ये सब वहां आ चुके होते हैं और थोड़ा सा कंफ्यूजन है क्योंकि लोगों को डर लगा हुआ है कि कहीं देश में इनके खिलाफ भी तो कुछ लोग नहीं होंगे, कुछ ऐसे भी होंगे जो सीजर के सपोर्टर्स होंगे। तो पब्लियस जो कि ओल्ड एज व्यक्ति है उसे सिन्हा समझाता है, है ना, ये एक सेनेट का मेंबर है, जिसे कहता है कि अभी आप क्या करिए, आप डरिए मत। तो मेटलस सिम्बर कहता है कि हमें सबको साथ खड़ा होना चाहिए ताकि कोई सीजर का दोस्त हमें या हम सबको नुकसान ना पहुंचा पाए। तब तक ब्रूटस याद दिलाता है कि हमें talk not of standing Publius, good cheer, अर्थात डरने की जरूरत नहीं है और हमें एकजुट तो रहना है, बट हमें एक दूसरे का हाथ पकड़ करके जॉइंट हैंड होके रहना की जरूरत नहीं है, क्योंकि हमने किसी को हार्म और नहीं करना है। हम किसी दूसरे रोमन व्यक्ति को नहीं मारने जा रहे हैं। मारना सिर्फ एक व्यक्ति को था, वो था Julius Caesar, ठीक है। No Roman else, so tell them Publius, अर्थात पब्लियस सबको ये बताओ, देशवासियों को डरने की जरूरत नहीं है। No other man is going to be harmed और किल्ड। तब तक कैशियस कहेगा एंड लीव अस, पब्लियस आपकी उम्र ज्यादा है, पब्लियस आप एजेड व्यक्ति हो, अपनी उम्र का ध्यान रखो, आप निकल लो, हो सकता है बहुत सारी भीड़, बहुत सारे लोग आए तो उस रश में आप संभाल ना पाओ, क्योंकि एजेड है ना। आइए ब्रूटस, do so, ऐसा ही करो Publius, and let no man abide this deed, अर्थात सबको सबको बता दो कि ये डीड, ये जो मर्डर हुआ है, इसकी जिम्मेदारी हमारी है। बट we the doers, इस मर्डर का, सीजर को मारने की जिम्मेदारी हमारी है, इसीलिए किसी को कोई परेशान होने की या डरने की जरूरत नहीं है, हमने मारा है, इस बात को सबको आप बता दो। तो सारे कॉन्स्पिरेटर्स चले जाते हैं और तब तक ट्रिबोनियस वहां पहुंचता है और बात करता है कैशियस से, वेयर is the Antony. तो आपको याद होगा मार्क एंटोनी को ट्रिबोनियस ने बात करते करते ले गया, तो ट्रिबोनियस वापस लौटा है और ट्रिबोनियस बताता है कि एंटोनी खुद डर गया है और वो अपने घर भाग चुका है। एंटोनी सरप्राइज्ड है और अपने घर भाग गया है। रास्ते में मैन, वुमेन, चिल्ड्रन सब चिल्ला रहे हैं, भाग रहे हैं और ऐसा लग रहा है मानो देश में डूम्सडे आ गया है, अर्थात the day when the world is going to end, है ना, धरती जब समाप्त हो जाएगी जिस दिन उसे कहते हैं। तो देश में भगदड़ मची हुई है सीजर की मौत के बाद। ब्रूटस कहता है fates we will now, we will now your pleasure, अर्थात वो फेट को, फेट यहां पे गॉडेस ऑफ फेट है, भाग्य की देवी है, कह रहा है कि हम आपके प्लेजर पे जी रहे हैं, अर्थात जो भाग्य में लिखा होगा हम सबका वही होगा। That we shall die we know, तो मरना तो सबको है क्योंकि सबके भाग्य में मरना लिखा है, बट the time, पर टाइम कौन डिसाइड करेगा? भाग्य। ये फेट डिसाइड करेगा कि किसका मरने का टाइम क्या है। And drawing days out that man stand on, अर्थात हर व्यक्ति जो मैन यहां स्टैंड कर रहा है उसका दिन एक ना एक दिन ड्रॉ होना ही है, अर्थात someday or the other he has to give up his life. चलो कास्का क्या कहता है, why he that's cut off 20 years of life cuts off so many years of fearing death. तो कास्का ये यकीन दिलाना चाहता है कि जिसने हम सबको 20 साल तक डर डर के, 20 साल तक डर डर के जीने से बचाया, उसने हमारे जी, जीवन के 20 साल और बढ़ा दिए। अगर अभी सीजर जिंदा रहता तो 20 साल और हम सब डरते रहते, उसकी टायरनी में, उसके अंडर में रूल करते हुए रहते। जब सीजर रूल कर रहा होता हम दब के रहते, तो डर डर के जीते, हर दिन मरते। तो उस फियरफुल डेथ से हमने आज सबको क्या करा दिया है, मुक्त करा दिया। कैसे? सीजर को मारकर। ब्रूटस क्या कहेगा आगे? Grant that and then is dead a benefit. तो बोला अच्छा किया कि हमने सीजर को ग्रांट दे दिया। क्या ग्रांट दे दिया? प्रदान क्या कर दिया सीजर को? सीजर को मौत देकर इवन सीजर को भी क्या कर दिया, उस डर से आजाद करा दिया। क्योंकि सीजर के मन में भी तो हर वक्त डर था कि मेरे खिलाफ भी तो लोग खड़े हो सकते हैं। क्यों? अत्याचारी जो दूसरों पे अत्याचार कर रहा है वो भी तो डरा रहता है, तभी तो दूसरों को डराता है। तो इसीलिए कहता है कि हमने अच्छा किया क्योंकि सीजर का फायदा किया, सीजर को मौत दे करके। So we are Caesar's friend, we have abridged, we have cut short. Abridge मतलब छोटा कर देना, his time of fearing death. क्योंकि सीजर भी डर डर के जी रहा होता, उसे भी डर था कभी कौन मुझे मार न दे। और मैंने, हम लोगों ने क्या किया, सीजर को मारकर उसके लिए बहुत अच्छा काम किया, उसके 20 साल पहले ही उसे खत्म कर दिया। स्टूप, तो चलो सब लोग बेंट करते हैं हम रोमन्स, और ये ब्रूटस कह रहा है, ध्यान दीजिएगा। और क्या करना है हमें, सीजर की बॉडी से निकले खून को एल्बो तक, एल्बो तक स्मीयर करना है, खून से रंग लेना है। बी स्मीयर our swords, हमारी तलवारों को भी खून से लपेट देना है। बी स्मीयर मतलब कवर कर देना है। एंड हम वॉक करेंगे, मार्केट प्लेस में जाएंगे, इन खून से रंगे तलवारों को हवा में लहराएंगे और आवाज लगाएंगे लोगों के सामने, क्या आजादी मिल गई है, पीस हो जाएगी, देश में शांति हो जाएगी, और हम सब लिबरल हैं, we are all free, born free, we will live free. तो सीजर को मारने का एक जश्न मनाना है, और ये वही सीन है जब सीजर की वाइफ ने कैलिफोर्निया ने देखा था। उसने देखा था कि सीजर की बॉडी से hundreds of sprouts of blood निकल रहे हैं और लस्टी रोमन्स आ रहे हैं, अपने हैंकरचीफ्स को, अपने अपने बॉडी अलग पार्ट्स को क्या कर रहे हैं, डिप कर रहे हैं सीजर के ब्लड में। और वही हुआ भी है, यही ब्रूटस ने कह भी दिया है करने के लिए। देखिए सच साबित हो गई कैलिफोर्निया का वो ड्रीम। आइए कैशियस क्या बोलेगा, हाँ हाँ हम लोग स्टूप करेंगे, हम लोग झुकेंगे और वॉश करेंगे अपने हाथ को, अपने स्वॉर्ड्स को सीजर के ब्लड से। एंड how many edges, अर्थात ऐसे ऐसे बहुत बार मौके आएंगे हिस्ट्री में, हेंस इसके बाद भी, मतलब आफ्टर our time, हमारे बाद भी आएंगे। Since this our lofty scene be acted over, अर्थात यह सीन फिर रिपीट होगा, ऐसे किसी देश में रिपीट होगा जहां पर इस तरह से कोई एक शासक होगा, कोई एक रूलर होगा जिसे देशवासी मार देंगे। अर्थात यही सीन, यही सीन कई देशों में टाइम आने पर दोहराया जाएगा, रिपीटेड होता रहेगा। ऐसे स्टेट जो अभी बॉर्न नहीं हुए हैं, ऐसी एक्सेंट्स, ऐसी लैंग्वेजेस जो अभी हमें नोन नहीं है, पर ऐसे ऐसे सीन होते रहेंगे हिस्ट्री में। वैसे कैशियस सही है, ऐसा इंग्लैंड में भी, रियल इंग्लैंड में भी हो चुका है और इवन फ्रांस में भी हुआ है और इवन रशिया में भी हुआ है। वहां के राजा को जो डिक्टेटर हुआ करता था फ्रांस में, इंग्लैंड में, रशिया में, वहां के देशवासियों ने ही मिलकर के क्या कर दिया, मार दिया उनको, क्योंकि वो बहुत अत्याचारी था। तो हालांकि यहां कहानी कुछ और है। ब्रूटस क्या कहता है, चलिए, how many times shall Caesar bleed in the spot, मतलब ऐसे इस बार, ऐसे कितनी बार सीजर जैसे व्यक्तियों को मरना पड़ेगा, क्योंकि इस तरह का व्यक्ति जो सीजर होगा, अर्थात जो डिक्टेटर होगा, ऐसे कितनी बार सीजर्स को मौत उतारना पड़ेगा। नाउ ऑन पॉम्पेज बेसिस, और आज ये सीजर पॉम्पे की स्टेच्यू के सामने पड़ा हुआ है जैसे कि डस्ट के बराबर, वर्दी देन डस्ट नहीं है, धूल के बराबर है। अच्छा, हम कहते हैं ना कि ये, ये, ये शरीर जो है मिट्टी हो जाता है जब, जब मर जाता है, तो मिट्टी बन चुका है Caesar. Cassius, so oft as that shall be, so often shall the not of us be called the man that gave the country liberty. अर्थात कैशियस को प्राउड महसूस होता है कि हमें याद किया जाएगा जितनी बार ऐसी, ऐसे लोग क्या करेंगे, अपने देश के डिक्टेटर को मारेंगे, जितनी बार जिन देशों में भी लोग मारेंगे वो हमें याद करेंगे कि हमने अपने देश को लिबर्टी दिलवाई, हम देश के अच्छे व्यक्तियों में गिने जाएंगे। डेशियस बोलेगा व्हाट शैल we fourth, अर्थात क्या हम आगे बढ़ें, क्योंकि उन्हें जाना है कहां पर, मार्केट प्लेस पे, पल्पिट पे जाना है। कैशियस कहेगा एवरी मैन अवे, हर आदमी दूर हो जाए और ब्रूटस को ही लीड करने दिया जाए। जानते हैं कि देशवासी ब्रूटस को बहुत प्यार करते हैं, इसीलिए कैशियस ब्रूटस को ही लीड करने देता है। And we will grace his heels, अर्थात जहां वो चलेगा वहां हम चलेंगे और उसके साथ बोल्डेस्ट और विद ब्रेवेस्ट, अर्थात कहते हैं ना बेस्ट ऑफ द रोमन्स रहेंगे। और ऐसा करने से पहले सीजर ब्रूटस आगे बढ़े, इससे पहले एक सर्वेंट आ जाएगा। हां, कहानी में ट्विस्ट है, यहां सर्वेंट किसका है? एंटोनी का, मार्क एंटोनी का सर्वेंट आ जाएगा और ब्रूटस पूछेगा सॉफ्ट कौन आ रहा है, तो बताएगा कि मैं फ्रेंड ऑफ एंटोनी हूं, और वो सर्वेंट नील डाउन करेगा। देखिए नील डाउन, This thus Brutus did my master did bid me kneel, कि मैं ब्रूटस को नील डाउन करता हूं, मेरे मास्टर ने कहा है आपको नील डाउन करने के लिए, और मेरे मास्टर मार्क एंटोनी ने मुझे कहा है कि मैं प्रोस्ट्रेट हो जाऊं। प्रोस्ट्रेट मतलब होता है एकदम झुक करके, जैसे नहीं हम लोग जिसे कहते हैं दंडवत प्रणाम करना, सिर्फ पैर नहीं छूना है, जैसे नहीं लेट के पैर छूते हैं ऐसे, उसे कहते हैं प्रोस्ट्रेट हो जाना। देखिए मार्क एंटोनी है, अब यहां से मार्क एंटोनी एक नए रूप में आपको नजर आएगा। अब खिलाड़ी या गेमसम व्यक्ति के रूप में नहीं, बल्कि एक क्लेवर पॉलिटिशियन, एक क्लेवर व्यक्ति, a man who thinks smartly. कैसे वो देखिए अपना रूप बदलेगा, यहां समझ में आएगा। दस बेड मी से, और मुझे मेरे मालिक ने कहा कि ब्रूटस बहुत नोबल है, वाइज है, अकलमंद है, बहादुर है, ऑनेस्ट है। सीजर भी माइटी था, बोल्ड था, रॉयल था, लविंग था। I love Brutus. ये सब कौन कह रहा है? ये सब सर्वेंट कह रहा है। ये, ये लाइन कहने के लिए सर्वेंट को किसने कहा? मार्क एंटोनी ने कहा कि मैं ब्रूटस से प्यार करता हूं और मैं ब्रूटस की इज्जत करता हूं। मैं सीजर से डरता था, मैं सीजर से डरता था, उसकी इज्जत करता था, उससे प्यार करता था। पर यहां पर पर है, अगर ब्रूटस मुझे वाउच सेफ करे, वाउच सेफ मतलब होता है मुझे जिम्मेदारी ले मेरी, मुझे गारंटी दे। किस बात का वाउच सेफ चाहिए एंटोनी को? कि मैं सेफली कम टू हिम, कि मैं यहां पर आ सकूं, मैं ब्रूटस के पास आ सकूं, एंड बी रिजॉल्व्ड। मुझे क्या चाहिए? मुझे सिर्फ एक जानकारी चाहिए। क्या जानकारी चाहिए? How Caesar had deserved to lie in death. किस तरीके से, क्यों, क्यों सीजर को मारना जरूरी था, क्यों सीजर के लिए डेथ जरूरी थी। Mark Antony shall not love Caesar. अब सीजर मर चुका है, अब मैं मरे हुए सीजर को प्यार नहीं करता हूं, बल्कि मैं ब्रूटस को जो अभी जिंदा है मैं उसकी इज्जत करता हूं, उससे प्यार करता हूं। एंड will follow, और मैं मानूंगा वो सब कुछ, the fortune and the affairs of Brutus. अर्थात जो मुझे ब्रूटस कहेगा मैं उसके बताए फॉर्च्यून को, उसके बताए रास्तों को फॉलो करूंगा। बट मुझे क्या करना है? मुझे विश्वास दिलाना पड़ेगा कि सीजर को क्यों मारा गया। I need to be explained. And मैं वो सारे हैजर्ड्स जो आप लोगों को सहने पड़ेंगे, हैजर्ड मतलब होता है रिस्क, और जो अनट्रॉड स्टेट, अर्थात यह जो हमारा देश है, अर्थात हमारे देश में पहली घटना है, ये अनट्रॉड है। अनट्रॉड मतलब होता है अनवॉक्ड। ये, ये सिचुएशन देश में पहली बार आई है, अननोन सिचुएशन है देश के लिए। इस अननोन सिचुएशन में मैं आपका साथ दूंगा विथ ऑल ट्रू फेथ, पूरी ईमानदारी के साथ। सो सेज माय मास्टर, ऐसा मेरे मास्टर एंटोनी ने कहा। तो एक तरह से एंटोनी ने अपने आने का रास्ता बना लिया है, क्योंकि एंटोनी आएगा नहीं तो आगे, यस, आगे कैसे बदला लेगा इन सेनेटर से, ठीक है। तो ब्रूटस तो जानते ही हैं, ब्रूटस कहां से सोचता है, जी हाँ, दिल से सोचता है, जबकि कैशियस दिमाग से। कैशियस कनिंग है, Brutus true from the bottom of the heart है। तो ब्रूटस कहेगा तुम्हारे मास्टर को बहुत वाइज मैं मानता हूं, वाइज मतलब अकलमंद, बहादुर मानता हूं, बहादुर रोमन मानता हूं। I never thought, और मैंने कभी उसके बारे में गलत नहीं सोचा। आपको याद होगा मार्क एंटोनी को मारने का प्लान था सारे सेनेट मेंबर्स का, सारे कॉन्स्पिरेटर्स का, सिर्फ ब्रूटस ही था जिसने कहा था कि नहीं, मार्क एंटोनी को नहीं मारा जाएगा, आपको याद होगा। और I tell tell him please come, आओ उसको यहां आना है, and he will be satisfied by my honour, depart untouch, और वह यहां से सेफ जाएगा, मैं इसका उसका वचन देता हूं, अर्थात मैं वाउचसेफ करता हूं, मैं गारंटी देता हूं। देखा, हो गया एंटोनी का काम। अब सर्वेंट बोलता है ठीक है मैं जा रहा हूं, और सर्वेंट बोल रहा है मैं जाकर मार्क एंटोनी जी को, अपने मास्टर को यहां ले आ रहा हूं। देखिए यहां पर ब्रूटस से फिर गलती हो गई। ब्रूटस से गलती क्या हो गई कि वो मार्क एंटोनी को आने दे रहा है। चलिए, I know that we shall have him well to friends. Mark Antony कहना चाहता है, ब्रूटस कहना चाहता है कि हम मार्क एंटोनी को अपना दोस्त बनाएंगे तो हमें फायदे में रहेंगे। अब कैशियस जो कि बहुत चालाक है, बहुत फार साइटेड है, और उसे उसे कह सकते हैं ना कि एक सिक्स सेंस है उसके अंदर कि कल क्या बुरा हो सकता है। यस, वो जज कर सकता है, बहुत क्लेवर जज है। I wish we मे, काश हम ऐसा कर सकते कि एंटोनी को अपना दोस्त बना सकते। उसे यकीन है कि एंटोनी हमारा दोस्त कभी नहीं बन सकता है। But yet I have a mind, मेरे मन में चल रहा है, मेरे मन में एक डर बन गया है। क्या डर है? कि मेरा मन एक मिसगिविंग के लिए बता रहा है, अर्थात कुछ बुरा होने वाला है, हमारे पर्पस के साथ कुछ कुछ गड़बड़ होने वाली है। तब तक मार्क एंटोनी आ ही जाता है। अब देखिए यहां से यहां से एंटोनी को आप एक नए रूप में देखेंगे। अब वो वाला मार्क एंटोनी नहीं है जो जो गेम्स खेलता है, है ना, जो फीस्ट ऑफ लुपरकल में दौड़ता है, नहीं। Brutus, here comes Antony, welcome Mark Antony. ये स्पीच बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एंटोनी की स्पीच है immediate after the murder and death to the conspirators को। कह रहा है ओ माइटी सीजर, क्योंकि सीजर को जैसे ही वो देखता है ना तो वो इमोशनल हो जाता है, और यही एंटोनी का एक एक वीकनेस है। क्या? सीजर की डेड बॉडी को देख के वो भड़क जाता है, एक तरह से कहता है ना इमोशन में बह जाता है, बस वहां वो गड़बड़ बोलने लगता है। और वरना वरना तो एकदम दिमाग लगा के बात करता है, इन सबको फ्लैट कर देगा। हाँ आप देखिएगा, इन सबको फ्लैट कर देगा। तो O mighty Caesar, dost thou lie so low. Caesar, इतने ताकतवर सीजर, तुम यहां पड़े हो, इतना लो।
अर्थात नीचे पड़े हो। All these thy conquest, glories, triumphs, spoils shrunk to this level. मतलब तुमने जो कमाया, जो, जो देश को जीत हासिल करके दी, जो गुलाम बना के लाए देश में, जो विक्ट्रीज हासिल की थी, बस तुम्हें इतनी ही जगह मिली। ऑब्वियस बात है, आदमी छह फुट में ही दफना दिया जाएगा या, या जला दिया जाएगा, है कि नहीं है? मरने के बाद तो उतनी जगह चाहिए। फेयर दी वेल, ठीक है, मैं तुम्हें बाय बाय करता हूं Caesar. I know not gentlenet gentleman what you intend. यहां जेंटलमैन किसको बोल रहा है? इन कॉन्स्पिरेटर्स को बोल रहा है मार्क एंटनी। कह रहा है कि तुम क्या चाहते हो मुझे नहीं मालूम है। What else must let bleed, और कौन मरने वाला है, व्हाट नहीं हु, और कौन, कौन मरने वाला है, आप किसको और मारने वाले हो, और किसकी रैंक है, किसकी बारी है। अगर मेरी बारी है, there is no hour so fit as Caesar's death hour. अर्थात अगर मुझे मारने का प्लान बनाया है तो अभी मार दो, क्योंकि ये सीजर का डेथ आवर है, इसमें सीजर को मारा गया है। और कैसे, और कैसे मारना है? Nor so instrument of half that worth as those your sword made rich with the most noble blood of this world. तुम्हारे हथियारों से, तुम्हारे स्वॉर्ड से मारना, उसी स्वॉर्ड से मारना जिस स्वॉर्ड को तुमने रिच बना दिया है, जो स्वॉर्ड बहुत बेशकीमती बन गई है सीजर का खून लगने के बाद, क्योंकि इस सदी का, इस वर्ल्ड का सबसे ताकतवर व्यक्ति, सबसे नोबल व्यक्ति का खून आपकी तलवारों में लगा हुआ, तो उसी तलवार से मारना जिससे सीजर को मारा है। और मैं तुमसे रिक्वेस्ट करता हूं, अगर तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हारा दुश्मन हूं, मैं तुम्हें हार्ड महसूस करूंगा, अभी तुम्हारे हाथ भी खून से सने हुए हैं, पर्पल्ड हाथ हैं, और अभी उनमें एक जोश बाकी है, तो अपनी खुशी पूरी कर लो, फुलफिल योर प्लेजर, अपनी इच्छाएं पूरी कर लो, मुझे भी मार दो। देखिए एंटोनी इमोशनली, इमोशनली एकदम सही कह रहा है। आप जानते हैं कोई मारेगा तो है नहीं। लिव अ थाउजेंड ईयर और रह लो, I shall not find myself so apt to die, और मुझे भी इससे अच्छा मौका नहीं मिलेगा मरने का, क्योंकि यही समय है सीजर की मौत का, और वो भी नो प्लेस, और इससे बढ़िया जगह, इससे बढ़िया प्लेस नहीं मिलेगी मरने की। No means of death as by Caesar, और वह तरीका जिस तरीके से सीजर को मारा उसी तरीके से मुझे भी मार देना। And cut off the choice and the master of this age, जैसे आपने इस एज के चॉइस एंड मास्टर को, अर्थात सबसे सेलेक्टेड व्यक्ति को, सबसे चुने हुए व्यक्ति को जिस तरह से आपने खत्म कर दिया है, वैसे ही मुझे भी आप खत्म कर दीजिए और रहिए आजादी से, रहिए बे, बे, बेपरवाह होकर के, मुझे भी मार दीजिए। जानते हैं ये एंटोनी बहुत क्लेवर माइंड का अब हो चुका है। अब देखिए बदल चुका है एंटोनी।
देखिए ब्रूटस क्या कहेगा, ओ एंटोनी, अरे एंटोनी, अपनी मौत मुझसे मत मांग, beg not of your death, मौत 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 मत मांगो। Thou now we must appear bloody and cruel as by our hand. मतलब तुम्हें अभी लग रहा होगा कि हम लोग खूनी हैं, हम लोग क्रूअल हैं, क्योंकि हमारे हाथ खून से भरे हुए हैं। But our present act you see we do, yet you see see you but our hand. तो तुमने हमारे एक्ट में हमारा हाथ तो देखा, तुमने हमारे हाथ तो देख लिए कि इनमें खून भरा हुआ है, हमारा ब्लडी बिजनेस तो देख लिया, पर हमारे हार्ट्स को नहीं देखा तुमने। ब्रूटस कहता है कि हमारे हार्ट्स को तुमने नहीं देखा, हमारे हैंड्स को तुमने देखा जो इनमें खून लगा हुआ है। इस हार्ट में, इस दिल में दया है, इस दिल में दया है देश के साथ हुए गलत के लिए, हम, हम देश के रॉन्ग को रोकने के लिए, जैसे आग से आग मिटाई जा सकती है, दया से दया मिटाई जा सकती है। वैसे एक मुहावरा है ना कि लोहे को लोहा काटता है, <laughs> वैसे ये कहना चाहता है कि हम देशवासियों की दया खा करके इससे क्या कर दिए, सीजर को मार दिए। Had done this deed on Caesar, इसीलिए हमने सीजर को मारा। फॉर your part, और तुम्हारे लिए तो हमारी स्वॉर्ड्स में लेडन है। लेडन मतलब होता है तुम्हारे लिए तो हमारी तलवारों में धार ही नहीं है, अर्थात तुम्हारे लिए हमारी तलवारों नहीं बनी है। तो मार्क एंटोनी, तुम, तुम क्या करो, our arm in strength of malice and our hearts of brothers temper. हमारे हाथ में, हाथ में तुम्हें मलाइस नजर आएगा, नफरत नजर आएगी, क्रोध नजर आएगा, पर हमारे दिल में तुम्हें दया, हमारे दिल में तुम्हें दया नजर आएगी। हमारे दिल में, हमारे हार्ट्स में तुम्हारे लिए एक अलग जगह है, और हम तुम्हें उस काइंड एंड गुड थॉट्स के साथ और पूरे इज्जत के साथ अपने दिल में जगह देते हैं। तो एक तरह से ब्रूटस ने एंटोनी को, हाँ, ब्रूटस ने एंटोनी को अपने पक्ष में करने के लिए ये सब बात बोली। कैशियस तो जानते ही है, यहां से सोचता है, सोचा एंटोनी को कैसे अपने पक्ष में कर ले, है ना, कैसे कर ले, तो लालच देता है एंटोनी को। क्या लालच देता है? कहता है एंटोनी तुम्हारी आवाज, your voice shall be as strong as any man. अर्थात जब हम नई सरकार बनाएंगे, इन डिस्पोजिंग न्यू डिग्निटीज करेंगे, नई पोजीशंस जब लोगों को देंगे, नए मंत्रालय बनाएंगे, तो तुम्हारी आवाज अर्थात तुम्हारी बात सुनी जाएगी। एक तरह से लालच दे रहा है कि जब नया जब सेनेट बनेगा, तुम समझ रहे हो ना एंटोनी, तुमको खुश कर देंगे हम। तो इनडायरेक्टली लालच दे रहा है कैशियस की, सुनो एंटोनी अभी तुम हमारे पक्ष में हो जाओ, तुम्हें बाद में फायदा पहुंचाएंगे। अब आप ब्रूटस की लाइन सुनिए, Only be patient, ये एंटोनी को कह रहा है कि तुम थोड़ा सब्र करो, एंड वी हैव अपीज्ड, तब तक जब तक, अपीज मतलब होता है शांत करना, किसको, मल्टीट्यूड मतलब होता है क्राउड को, जब तक हम जनता को शांत ना कर दें, क्योंकि अभी उनमें डर फैला हुआ है। And then we will deliver you, और तब हम तुम्हें कॉज देंगे दैट आई लव सीजर, जब मैं सीजर को इतना प्यार करता हूं तब मैंने उसे क्यों मारा, हां तब मैं तुम्हें रीजन बताऊंगा। एंटोनी कहता है कि मुझे कोई शक नहीं है तुम्हारी अकल ले, तुम्हारी विजडम पर। एंड लेट ईच मैन, और इसीलिए वो हर एक, हर एक कॉन्स्पिरेटर से हाथ मिलाता है, मार्कस ब्रूटस से मिलाता है, कैशियस से मिलाता है, डेशियस से मिलाता है, मेटलस, कास्का, सबसे, सिन्हा, सबसे मिलाता है, और इवन ट्रिबोनियस से मिलाता है जो उसे दूर ले गया था, जो उसे सेनेट से बाहर ले गया था। और ये सब हाथ मिलाने के बाद कहता है कि अभी मेरा जो, मेरा जो विश्वास है, मेरा जो, मेरे जो तुम्हारे सामने पोजीशन है वो, वो बहुत पक्की नहीं है। My position, my credit stand on a slippery ground and that one of the two bad ways you must conceit me. अर्थात या तो तुम मेरे बारे में दो में से एक चीज सोच सकते हो कि या कि मैं एक कावर्ड हूं, मैं कायर हूं, और या तो मैं चापलूस हूं। वैसे मैं आपको बता दूं, एंटोनी दोनों ही, दोनों से ही क्लेवरी से, इन सब सेनेट मेंबर से क्लेवरली डील कर रहा है। एंटोनी इमोशनली इनको भी क्या कर रहा है, ब्लैकमेल कर रहा है, हाँ, ताकि ये उस पर अटैक भी ना करे और एंटोनी अपना भी काम कर जाए, क्योंकि एंटोनी को तो रिवेंज लेना है। ठीक है, यहां पर एंटोनी बहुत समझदारी से बिहेव कर रहा है। That I do, that I did love Caesar is true, and if then thy spirit look upon us now, shall it not grieve then dearer than thy death. तो यहां पर सीजर की डेड बॉडी देख लेता है वो और फिर से बहक जाता है एंटोनी और कहता है कि सीजर की आत्मा अभी हमें देख रही है, अभी मुझे देख रही है और वो तड़प रही है, वो और दुखी मना रही है। किस बात का दुख? कि मैं, मैं जो उसका सबसे प्यारा दोस्त हूं वह सीजर के कॉन्स्पिरेटर्स के साथ हाथ मिला रहा हूं। यह देख करके तो सीजर की आत्मा, सीजर का, का सोल और दुखी हो जाएगा, और वो भी उनके खून से बने हाथों से। फोज मतलब होता है एनिमीज, तो उनके खून से सने हाथों से मैं उनके हाथ मिला रहा हूं, और वो भी उसकी डेड बॉडी, कॉर्प्स मतलब होता है डेड बॉडी। तो ये सब कुछ हो रहा है सीजर की डेड बॉडी के सामने। और क्या बोलेगा देखिए, बड़ी स्ट्रेंज लाइन बोलेगा और ये लाइन सुन के सब भड़क भी जाएंगे। क्या कहेगा देखिए एंटोनी, जिससे और कॉन्स्पिरेटर भड़क जाएंगे। Had I as many eyes as thou hast wound, अर्थात मेरे पास उतनी ही आंखें हैं होती जितनी कि तुम्हारे शरीर में घाव मारे गए हैं, जितने तुम्हें स्टैब किया गया है, जहां जहां से तुम्हारा खून निकला है, काश मेरी उतनी आंखें होती और मैं वैसे रो पाता जैसे तुम्हारा खून बहा है। I would, I wish to become better than to close. तब मैं ज्यादा अच्छा करता, तब वो ज्यादा अच्छा लगता सीजर को, सीजर के मरने के बाद जब मैं इतना रोता जितना कि उसका सीजर का खून बहा है, तब मैं सच्चे फ्रेंडशिप के साथ उसको श्रद्धांजलि दे पाता। It would have been like a true friend when I would have cried in so many wounds as that many tears, as that many blood has come. जितना खून बहा, जितना मैंने दर्द सहा, सीजर ने दर्द सहा, उतना ही मेरे आंसू होते, तब मैं ज्यादा अच्छा बिहेव करता। तब यह सुन करके पार्डन मी जूलियस, अर्थात सीजर मुझे माफ कर दो। क्या कहता है, बड़ी इमोशनल स्पीच है ये, याद रखिएगा। सीजर की डेड बॉडी को देख के थोड़ा इमोशनल हो जाता है और ये बाकी कॉन्स्पिरेटर्स बुरा भी मान जाएंगे। देखिएगा क्या बुरा मानेंगे आप, देखिए। Here was thou bade brave, अर्थात आपको एक हिरन की तरह, हार्ट एच ए आर टी मतलब होता है हिरन, सीजर को कंपेयर करता है वो एक, एक डियर से। सीजर तुम एक डियर की समान थे और दाउ हैस्ट फॉल, तुम्हें घेर लिया गया था बाय द हंटर्स। या हंटर्स कौन है? कॉन्स्पिरेटर्स। ये जो कॉन्स्पिरेटर हैं इन्होंने तुम्हारा शिकार किया है, इन्होंने तुम्हें घेर लिया, सेनेट में बुला करके तुम्हें जाल बिछाया। स्पॉइल मतलब होता है जाल बिछाना। And crimson in the Lethe, और अब जाल बिछाया, तुम्हें पकड़ लिया। और लेथ क्या है? रिवर ऑफ फॉरगेटफुलनेस, ठीक है ना। क्रिम्सन इन दाई लेथ, और तुम्हारे ही खून में, तुम्हारे ही खून में तुम्हें सिमटा दिया, पूरा सीजर का खून से लथपथ है। वो O world thou was the forest, वो कंपेयर करता है कि ये दुनिया तुम्हारे लिए फॉरेस्ट थी, जब तक तुम जीवित थे तब ये दुनिया तुम्हारे लिए फॉरेस्ट थी। And this indeed O world heart to thee, अर्थात ये दुनिया तुम्हारे पूरे दिल में समाई हुई थी, जब तक तुम जिंदा थे तुम इस दुनिया को लीड कर रहे थे, तुम इस दुनिया के दिल थे। आज तुमको मिटा दिया गया है, तुम्हें चालाकी से मार दिया गया है, शिकार करके मार दिया गया है। Like a deer stricken by many princes, जैसे बहुत सारे राजकुमार, राजा के बच्चे मिल करके तुमको चालाकी से यहां मार दिए हैं। देखिए जैसे ये लाइन बोलेगा कैशियस से बर्दाश्त नहीं होगा, कहेगा मार्क एंटोनी, चिल्लाएगा जोर से। देखिए डैश लगा है <laughs> देखिए यहां पर उन लोगों को बुरा लग जाएगा सेनेट के मेंबर्स को कि अरे वो क्या बोल रहा है भाई एंटोनी। मैंने कहा था ना एंटोनी थोड़ा इमोशनल हो जाता है, सीजर की डेड बॉडी देखता है तो उसके इमोशंस में समझ रहे हैं ना, एकदम जोश आ जाता है उसके अंदर।
अब मार्क एंटोनी बोलेगा अरे अरे रे सीजर कैशियस, मुझे माफ करना, the enemies of Caesar shall say this. ये सारी लाइनें जो मैंने बोली ये मैं नहीं बोल रहा हूं, बल्कि सीजर के दुश्मन बोलते हैं, मैं नहीं कह रहा हूं ऐसा, सीजर के दुश्मन कह रहे हैं। देखा, कह भी उसी ने दिया। Then in a friend it is a cold modesty, पर मैं एक दोस्त होने के नाते एक कोल्ड मॉडेस्टली आपको बस बताना चाहता था। कैशियस बताता है कि तुम ब्लेम करो हम लोगों को, यह बर्दाश्त नहीं होगा, पर तुम प्रेज जितना चाहे सीजर को कर सकते हो, हमें ब्लेम मत करना, अर्थात सीजर की मौत का ब्लेम हम पर मत डालना। बट क्या तुम समझौता करने आए हो? व्हाट कॉम्पैक्ट मीन, मीन मतलब होता है एग्रीमेंट। क्या एग्रीमेंट चाहते हो हमारे साथ? क्या हम तुम्हें, will you be pricked in the number of our friends, क्या हमारे दोस्तों की लिस्ट में तुम्हारा नाम जोड़ दें, अर्थात तुम हमारे फ्रेंड्स की लिस्ट में रहना चाहते हो और, और या तो हम तुम पे डिपेंड ना करें। तो एंटोनी कहेगा अरे अरे ऐसा क्यों कह रहे हो, मैं, मैंने तुम्हारे से हाथ मिलाया है ना, अभी मैंने तुम सबसे हाथ मिलाया है, तो आप जानते ही हैं रोम में हाथ मिलाने का मतलब है कि मैं तुम्हें कबूल करता हूं, याद है ना। तो I was indeed swayed from the point, मैं थोड़ा बहक गया था, मैं बहक गया था looking down on the Caesar, अर्थात जैसे ही मैं सीजर को देखता हूं तो मैं थोड़ा इमोशनल हो जाता हूं, मैं थोड़ा आ, अपने टॉपिक से बहक जाता हूं। फ्रेंड I am, और हम तुम्हारे, मैं तुम्हारा दोस्त हूं, मैं तुम्हारे प्यार चाहता हूं और ये उम्मीद चाहता हूं तुमसे कि मुझे रीजन दिया जाएगा कि वाई, क्यों और कैसे सीजर डेंजरस था। मुझे बस रीजन दे दो, मैं मान लूंगा, I will be satisfied. Brutus फिर यकीन दिलाता है कि और else was this a savage spectacle, अर्थात अगर हम तुम्हें रीजन नहीं देंगे कि सीजर डेंजरस क्यों था तो तुम्हारे सामने यह जो स्पेक्टिकल है, अर्थात जो ये दृश्य है सीजर की डेड बॉडी का, वह तुम्हें एक सेवेज सीन लगेगा। सेवेज सीन, सेवेज मतलब होता है वाइल्ड सीन। तुम्हें यह मौत एक बहुत भयानक मौत लगेगी अगर हम तुम्हें रीजन नहीं देंगे सीजर को मारना क्यों जरूरी था। और हमारा रीजन तो इतना इतना रिस्पेक्ट से भरा रीजन है कि एंटोनी, तुम एंटोनी ना होते, सीजर के बेटे होते तो भी तुम सेटिस्फाइड हो जाओगे। यहां तक ब्रूटस ने उसे यकीन दिला दिया कि तुम्हें हम सेटिस्फाइड तो कर ही देंगे। एंटोनी बोलता है बस यही तो हम चाहते हैं, this is all I seek and I am moreover suitor, और मैं तो रिक्वेस्ट करने के लिए आया हूं यहां पर। यहां एंटोनी चाल चलेगा, मैं तो यहां रिक्वेस्ट करने आया हूं, मैं सूट करने आया हूं कि मुझे डेड बॉडी ऑफ सीजर को मार्केट प्लेस ले जाने दिया जाए और पल्पिट पे, पल्पिट पे सीजर के दोस्त के नाते मुझे फ्यूनरल स्पीच देने दी जाए, मृत्यु पे सीजर के स्पीच देने का मुझे परमिशन दिया जाए। दो चीज की परमिशन मांग लेता है, आप तो जानते ही हैं, तुरंत ब्रूटस परमिशन दे देगा। और यही ब्रूटस की बहुत बड़ी गलती है। You shall देखिए ब्रूटस कह रहा है यू शैल, हाँ मार्क एंटनी ले जाओ सीजर की डेड बॉडी को, पल्पिट पे ले जाना और, और वहां पे स्पीच भी देना। यहां पर कैशियस फिर नाराज हो जाएगा, बल्कि ब्रूटस को किनारे बुला लेगा। देखिए क्या बहस करेगा। Brutus a word with you, Brutus इधर आओ, तुमसे बात करना है। और ये सीन सिर्फ कैशियस और ब्रूटस के बीच में है, इसका मतलब है मार्क एंटोनी को ये स्पीच नहीं सुनाई दे रही है। यू नो नॉट, अरे ये तुम जानते नहीं हो तुम क्या कर रहे हो। डू नॉट कंसेंट, मत मानो एंटोनी की बात कि वो फ्यूनरल में स्पीच दे सकता है। एकदम कैशियस सही है यहां पर, Cassius is absolutely right. Know you how much the people may be moved, तुम जानते नहीं हो जब वो बोलेगा और लोग कितना भड़क जाएंगे, लोग किस दिशा में मूव करने लगेंगे, क्या होगा तब। देखा, सही है कैशियस, बट आप जानते ही हैं चलनी किसकी है, चलनी तो ब्रूटस की है। तो ब्रूटस बोलेगा अरे भाई Cassius, by your pardon I will myself into the pulpit first. अरे भाई पल्पिट पे पहले मैं चढ़ूंगा एंड लोगों को रीजन दूंगा कि सीजर की मौत क्यों जरूरी है। और एंटोनी शैल स्पीक, और एंटोनी जब बोलेगा तो वो बताएगा कि हमें परमिशन दी गई है, मुझे परमिशन मिली है कि मैं सीजर के फ्यूनरल राइट्स कर सकूं। I have all the rites, rites मतलब रिचुअल्स करना, एंड देन लीगल सेरेमनीज कर सकूं, एंड इट शैल एडवांटेज, और ऐसा करने से लोग सेटिस्फाइड हो जाएंगे कि ठीक है अच्छे से क्रियाक्रम होने वाला है। सीजर का मरने के बाद जो क्रियाक्रम है, जैसे दफनाया जाता है क्रिश्चियंस में, वह अच्छे से होगा, यह सोचकर लोग और सेटिस्फाइड हो जाएंगे। वह हमारे लिए फायदे का काम करेगा, नुकसान नहीं करेगा, क्योंकि वो सब काम एंटोनी कर देगा। सही बात है, यहां ब्रूटस सही सोच रहा है जी नहीं, यहां ब्रूटस गलत है, सब उल्टा होने वाला है, सब उल्टा होने वाला है। ब्रूटस यहां बहुत बड़ी गलती कर चुका है। चलिए कैशियस बोलेगा I know not what has what may fall, I like it not. देखा यहां पे कैशियस की कह सकते हैं फोरसाइटेडनेस समझ में आ रही है। कैशियस प्रिडिक्ट कर लेता है कि मुझे पसंद नहीं आ रहा है, क्या हो सकता है। Mark Antony here take Caesar body, पर जानते ही हैं चलनी तो सिर्फ ब्रूटस की है कि मार्क एंटोनी तुम ले जाओ उसकी dead body and you shall not in the funeral speech blame us, हमें ब्लेम मत करना, हमारे खिलाफ कुछ मत बोलना, जितना चाहो सीजर की तारीफ कर दो, and say you do it by our permission, और ये बोलना मत भूलना कि मैंने तुम्हें परमिशन दी, हमने तुम्हें permission the, else shall not have any hand at all about his funeral, अर्थात आगे का फ्यूनरल तुम्हें करने की अनुमति नहीं देंगे, अर्थात जो सीजर को दफनाने की जो प्रक्रिया है उसमें तुम्हें अनुमति नहीं देंगे, इसीलिए संभल के बोलना। And you shall speak in the same pulpit, उसी प्लेटफॉर्म पे बोलोगे जिस पर पहले मैं स्पीच दूंगा, मेरी स्पीच के बाद तुम बोलोगे।
एंटोनी तो इसी का वेट कर रहा था। एंटोनी इज क्लेवर, बोला हाँ हाँ भाई, बी it सो, मैं तैयार हूं, आई डिजायर इट, मुझे कुछ नहीं चाहिए, ठीक है। ब्रूटस तैयारी करने के लिए देता है, ठीक है, प्रिपेयर द बॉडी, अर्थात डेड बॉडी को ले चलो एंड फॉलो अस। सब चले जाते हैं और एंटोनी अकेला सीजर की डेड बॉडी के साथ, वहां सीजर की डेड बॉडी है नीचे और एंटोनी उसे देख रहा है। और अब ये स्पीच, ये स्पीच दहला देने वाली है तुम सबको। क्यों? क्योंकि इस स्पीच में एंटोनी सॉलिलॉकी करने वाला है, एक फोरकास्ट करने वाला है, एक प्रोफेसी करने वाला है, एक, एक रिवेंज की बात बताने वाला है, किस तरीके से वो बदला लेगा। कहेगा ओ pardon me thou bleeding piece of earth, या ब्लीडिंग पीस ऑफ अर्थ समझ गए ना, इस खून से सने मट्टी। अर्थ कौन है या ब्लीडिंग पीस ऑफ अर्थ? खून से सना सीजर। कह रहा है I am meek, मैं कमजोर हूं, मैं, मैं जेंटल से बिहेव कर रहा हूं तुम्हारे कसाई के साथ, तुम्हारे बुचर्स के साथ, तुम्हारे मारने वालों के साथ। Thou art the ruins of the noblest man that ever lived. तुम यहां पर क्या हो, इस धरती के सबसे नोबलेस्ट आदमी के रियून्स हो। रियून्स मतलब तबाही, रियून्स मतलब मौत। तुम यहां पर उसकी लाश हो जो, जो धरती में सबसे कभी सबसे नोबलेस्ट मैन था, रहता था। वो टू दी हैंड, वो मतलब होता है श्राप देना, वो मतलब होता है curse. I curse to the hand that shed this costly blood. मैं उन सारे हाथों को अर्थात उन कॉन्स्पिरेटर को कर्स करता हूं जिन्होंने तुम्हें मारा। ओवर दाई वुंड, और तुम्हारे हर एक घाव, तुम्हारे हर एक जो तुम्हें जख्म दिए गए हैं, मैं आज प्रोफेसी करता हूं, मैं आज भविष्यवाणी करता हूं। और मेरा, मेरा जो भविष्यवाणी है वो, वो, वो खून के लिप्स से, रूडी लिप्स से क्या कर रहा है, to beg the voice and utterance of my tongue. क्या तुम्हारे घाव, तुम्हारे हर एक चोट मेरा, मेरा जुबान है, मेरा, मेरा मुंह है जो वो हर तुम्हारी चोट के बदले बोलेगा। क्या बोलेगा देखें, a curse shall light upon the limbs of the man. हर इंसान का लिम्स अर्थात शरीर को पे कर्स पड़ जाए, हाँ, चाहे वो हाथ हो चाहे पैर हो, देश में डोमेस्टिक फ्यूरी आ जाए। डोमेस्टिक मतलब कंट्री के अंदर, फ्यूरी मतलब होता है वॉर, और देश के अंदर सिविल स्ट्राइक हो जाए, सब एक दूसरे को मारने लगे। शेल कम्बर ऑल पार्ट्स, और ऐसा पूरे इटली में हो जाए, पूरे इटली में मार काट मच जाए, खून, तबाही, डिस्ट्रक्शन इतना कॉमन हो जाए, ड्रेडफुल डरावनी चीजें इतनी कॉमन, इतनी कॉमन हो जाए कि माएं, मदर्स अपने बच्चों को कटता हुआ देखें, मां अपने नवजात बशु, बच्चों, बच्चों को, न्यूबॉर्न बेबी को, इन्फेंट्स को अपने सामने कट होता हुआ देखें और सिर्फ क्या करें, मुस्कुराएं।
मां रो न पाए, आंख से आंसू न निकले उनके, इतना वॉर इतना कॉमन हो जाए, सारी पिटी, सारी दया, सारी अंदर की सिंपैथी खत्म हो जाए, चोक्ड हो जाए। With custom of fell dead, क्योंकि सारा ईवल देख देख के इतना इतनी इतनी मार काट देख करके लोगों के अंदर ईवल भर जाए और सीजर की आत्मा तड़पे, सीजर की आत्मा अपने बदले के लिए किसकी मदद से? एट की। एट कौन है? एक तरह की गॉडेस ऑफ रिवेंज है, ए टी ई कैपिटल है ना, कहते हैं ना बदले की देवी। तो उस देवी की मदद से वो क्या करे, जो हमारे साथ है, किसके साथ है? सीजर के स्पिरिट के साथ है, और वह नर्क से नीचे आ जाए और वह बदले की देवी के साथ चारों तरफ तबाही मचा दे। Shall in these confines with a monarch voice cry havoc. और देश में सिर्फ एक ही चारों तरफ आवाज है, तबाही, बर्बादी, मारकाट। And let the slips dog of war, अर्थात यहां पर देश में हर एक दूसरे को लोग मार रहे हैं, काट रहे हैं, क्यों कर रहे हैं उन्हें पता नहीं है। There is there is anger, there is evilness, there is hatred, sympathy नाम की कोई चीज नहीं रह जाएगी और सिर्फ फाउल डीड, सिर्फ बुरे काम होंगे और जो डेड बॉडीज दिखेंगी चारों तरफ, इतनी लाशें होंगी कि इसकी स्मेल भी, इसकी स्मेल भी ऊपर तक जाएगी, क्योंकि लोगों को दफनाने के लिए जगह नहीं बचेगी। विथ कैरियन अर्थात dead man groaning for burial, अर्थात लाशें तड़प रही होंगी कि कोई उन्हें दफना तो दो भाई, सब पड़ी रहेंगी धरती पे, उन्हें दफनाने वाला आदमी नहीं बचेगा और उनकी महक से वो वो ऊपर तक, अबव the earth तक क्या हो जाएगा, महक आने लगेगी, बदबू आने लगेगी। तब तक इतनी स्पीच के बाद ऑक्टेवियस सीजर, हाँ ये Julius Caesar का कजन है, इसे इसे देश से बाहर पहले सजा मिल चुकी थी, अब वो आना चाहता है। तब तक उसका सर्वेंट आ जाता है उसके आने से पहले। हाँ कौन है नया सीजर आ गया? ऑक्टेवियस सीजर। तो सीजर का नौकर आया और क्या पूछा, डू you not, वो पूछा तुम सीजर के नौकर हो? तो वो बताता है हाँ। एंटोनी पूछता है उससे कि Caesar did write for him to come, Caesar ने इससे पहले उसे देश आने की अनुमति दे दी थी Julius Caesar ने। और सर्वेंट बोलता है कि हाँ उसको यहां पर आने का लेटर मिल चुका था, and he bid me to to, और उसने मुझे भेजा है। अर्थात ऑक्टेवियस सीजर ने एंटोनी के पास इस नौकर को भेजा है ताकि वो पता कर सके कि वो आ सकता है। तो एंटोनी बताता है कि उसका दिल बहुत बड़ा था, एंड गेट दी अपार्ट, तुम दूर हो जाओ, नहीं तुम्हारा दिल बहुत बड़ा है और तुम सीजर की डेड बॉडी से दूर हो जाओ, सर्वेंट को कह रहा है। क्यों? क्योंकि तुम मेरे अंदर भी एक पैशन, एक इमोशन जाग रहा है और बहुत तेजी से मैं इमोशनल हो रहा हूं। क्यों? क्योंकि मेरी आंखों से जो आंसू बह रहे हैं वो बीड्स ऑफ सॉरो हैं और वो पानी की तरफ बही जा रही है।
क्योंकि वो बहुत प्यार करता था मार्क एंटोनी सीजर से। And is thy master coming, और फिर वो पूछता है क्या तुम्हारा सीजर, तुम्हारा ऑक्टेवियस सीजर आ रहा है? तो सर्वेंट बताता है कि वो शहर से, रोम से सेवन लीग्स दूर है। जैसे हम सेवन किलोमीटर बोलते हैं वैसे सेवन लीग शब्द है, किलोमीटर के लिए नहीं है, डिस्टेंस के मेजरमेंट के लिए। तो एंटोनी बोलेगा पोस्ट बैक विद स्पीड, जाओ जल्दी से और बोलो क्या हुआ है, अर्थात सीजर की मौत हो चुकी है, यह बात ऑक्टेवियस सीजर को नहीं पता है। जाओ उसे बताओ। Here is a mourning Rome, यहां पर देश रोम तड़प रहा है, लोग रो रहे हैं, एक डेंजरस रोम है और अभी उसके लिए आने के लिए सेफ्टी नहीं है। हाँ हाँ, अभी ऑक्टेवियस सीजर को मना कर देता है कि तुम मत आओ, हाई हैंड्स, जल्दी तुम यहां से भागो और उसे बताओ। येट स्टे अ वाइल, और तब तक दूर रहना, स्टे अ वाइल मतलब दूर रहना, रोम में मत आना। Thou shalt not back till I have borne this corpse, तब तक मत आना जब तक मैं इस डेड बॉडी को मार्केट प्लेस तक न ले जाऊं, और वहां पर I shall try in my oration, मैं अपनी स्पीच से कोशिश करूंगा कि लोगों को अपने पक्ष में कर लूं, लोगों को बताऊं कि क्या क्रुएलिटी हुई है इस, इस व्यक्ति के साथ, and according to which thou shall discourse, और मेरे सारे जो, जो इंसिडेंट होंगे ऐसा तुम सारी जानकारी यंग ऑक्टेवियस को देना, और लेंड मी your hand, तब तक मुझे अपना हाथ दो, और वो सीजर के साथ, सीजर की डेड बॉडी के साथ मार्केट प्लेस के लिए चल देता है। So this brings to the end of this very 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 important scene. हाँ, Act 3 Scene 1। आगे के सीन्स के लिए आपको जल्दी मिलेंगे। Bye, God bless you.